गाइज अगर आज के वीडियो को आपने कंप्लीट देख लिया ना तो आप भी अपने कुछ इस टाइप की खराब सी फोटो को भी ना इतना मस्त तरीके से एडिट कर पाओगे। आप देख पा रहे हो गाइज कि मैंने सिर्फ picsart ऐप का यूज किया है एंड देख पा रहे हो कि फोटो कितना मस्त यहाँ पे एडिट हो गया है। अगर आप भी अपनी फोटो को सेम टू सेम ऐसा एडिट करना चाहते हो वो भी एक क्लिक में, तो भाई आज के वीडियो को आप बिल्कुल पूरा देखना। यूट्यूब पे आपको ऐसी वीडियो कहीं भी देखने को नहीं मिलेगी, आप पूरा सर्च करके देख सकते हो। तो गाइज वीडियो को कंप्लीट देखना, वीडियो में काफी ज्यादा मजा आने वाला है। So without any further delay guys let get started. And guys आप देख पा रहे हो ये रही हमारी नॉर्मल फोटो, आप देख पा रहे हो ये बिल्कुल भी इसमें कुछ भी एडिट किया हुआ नहीं है, बिल्कुल रॉ पिक्चर है। Then इस फोटो को सिंपल से यहाँ सेंड पे क्लिक करेंगे एंड इस फोटो को अभी हम picsart ऐप के अंदर ओपन कर लेंगे, ठीक है। तो गाइज मेरे पास picsart ऐप ये रहा, मैं picsart ऐप के अंदर इस फोटो को ओपन कर लिया हूँ, ठीक है। अगर आपके फोन में picsart ऐप नहीं है आप डाउनलोड कर लीजिए भाई, प्ले स्टोर पे आपको बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा। picsart ऐप के अंदर आने के बाद यहाँ से आपको टूल्स पे क्लिक करना है, यहाँ फोटो को रिसाइज सबसे पहले कर लेना है, रिसाइज पे जाके एंड यहाँ पे कोई सा भी आप अमाउंट डाल दो, बड़ा अमाउंट पांच हजार छह हजार कुछ भी, एंड इसकी फोटो की जो एक्चुअल विड्थ एंड हाइट है यहाँ पे रिकमेंड हो जाएगी आपको। अब आपको सेम वही डाल देना है। तो जैसे इसकी विड्थ है 2590 एंड ये हाइट ऑटोमेटिक यहाँ पे सेट हो चुकी है। Then यहाँ पे रिसाइज पे क्लिक करेंगे, अब ये फोटो जो है रिसाइज हो चुकी है। फोटो को रिसाइज करने के बाद जब भी आप अपनी फोटो को एडिट करोगे तो आपकी फोटो की क्वालिटी बिल्कुल लॉस नहीं होगी। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है एंड आपको अच्छे से एडिट करना है, ठीक है। गाइज आप जो मैं स्टेप बता रहा हूँ आप बिल्कुल ध्यान से देखिए, वीडियो को कहीं भी स्किप मत कीजिए, तभी आप बिल्कुल अच्छे से सीख पाएंगे। आज के वीडियो को देखने के बाद आपको दूसरा वीडियो देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। अब गाइज आपको टूल्स पे क्लिक करना है। टूल्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको एडजस्ट में चलना है। एडजस्ट में चलने के बाद यहाँ से आपको सबसे पहले कॉन्ट्रास्ट को कुछ इस तरीके से बढ़ा लेना है। कॉन्ट्रास्ट को बढ़ा लेने के बाद यहाँ से हम क्लैरिटी को लगभग हम इतना बढ़ा लेंगे। क्लैरिटी को बढ़ा लेने के बाद यहाँ हाईलाइट्स को थोड़ा सा कम करेंगे एंड इसको सिंपल से डन पे क्लिक कर लेंगे, ठीक है। अब जो देख पा रहे हो इतना काम हमारी फोटो के अंदर हो चुका है। अब आपको यहाँ से टूल्स पे दोबारा चलना है, यहाँ से चलना है एडजस्ट में एंड यहाँ हम थोड़ा सा सेचुरेशन को कुछ ऐसे कम कर लेंगे, ठीक है। सेचुरेशन कम करके यहाँ से हम इरेजर ले लेंगे। इरेजर लेने के बाद कुछ इस तरीके से आपको इन्वर्ट करना है। अब फोटो को आपको अपने जूम कर लेना है एंड ऐसे गाइज आपको सिर्फ अपने हैंड पे एंड अपने फेस पे कुछ इस तरीके से इसको अप्लाई करना है, ठीक है। आप देख पा रहे हो कि जैसे हम अप्लाई कर रहे हैं यहाँ पे कलर जो है देख पा रहे हो काफी ज्यादा डिफरेंट होता जा रहा है, ठीक है। वो इसलिए हो रहा है क्योंकि अभी देखो आपके स्किन पे ना रेड रेड कलर का इफेक्ट है। अगर आप ये सेचुरेशन कम करके ये चला दोगे अपने पूरे स्किन पे तो आपका स्किन ना पहले से ज़्यादा वाइट हो जाएगी, ठीक है। तो ये चलाना बहुत ज़्यादा जरूरी है गाइस। जैसे कि मैं अप्लाई कर रहा हूँ सेम आपको ऐसे ही करना है, ठीक है। आप देख पा रहे हो कि स्किन पे हमने तो ओवरऑल यहाँ से अप्लाई कर लिया एंड देख पा रहे हो कि अभी फोटो जो है देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से गाइज आपको ये छोटा सा काम कर लेना है। ये देखो बिफोर एंड मैं आपको यहाँ से डन करके दिखा रहा हूँ, ये देखो जूम करके दिखा रहा हूँ, ये देखो बिफोर एंड ये आफ्टर, बिफोर एंड ये आफ्टर। एंड यहाँ से हम इरेजर लेंगे, इरेज पे क्लिक करेंगे एंड लिप्स से इसको अच्छे से अच्छे तरीके से इरेज कर लेना है ताकि लिप्स पे जो है कलर जो है बना रहे, इससे इरेज ना हो, ठीक है। आप देख पा रहे हो कि अभी लिप्स जो है रिकवर हो गया। Then इसको डन पे क्लिक कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ से इसको डन कर लेना है। अब गाइज आपको चलना है यहाँ से ब्यूटी वाले टूल के अंदर। ब्यूटी वाले टूल के अंदर आने के बाद सबसे पहले आपको स्मूथ पे क्लिक करना है एंड इसकी अमाउंट आपको अपने मुताबिक रख लेना है। मैं तो आपको रिकमेंड करूंगा आप या 8 या 10 के बीच में ही रखो। ये देखो बिफोर एंड आफ्टर, इससे आपको ज़्यादा तो डिफरेंस नहीं आएगा, बट हाँ काफ़ी हद तक आपकी फोटो में आपका फेस स्मूथ हो जाएगा। एंड यहाँ से इसको डन कर लेना है, ठीक है। अब आपको यहाँ स्किन टोन पे चलना है। लाइक अगर आपका स्किन ऐसा है, डार्क है, तो आप अगर इसको फेयर करना चाहो यानी वाइट करना चाहो तो आप यहाँ से कोई सा भी ले सकते हो, ठीक है। हालांकि हम ये वाला इफेक्ट आपको लेकर दिखा रहे हैं एंड इसका ओपेसिटी थोड़ा सा कम कर देंगे। ये देखो बिफोर एंड ये आफ्टर, बिफोर आफ्टर। आपको अपनी फ़ोटो के अकॉर्डिंग जितनी नीड होगी आपको उतना ही रखना चाहिए, ज़्यादा रखने का कोई मतलब नहीं है। अब गाइस आपको सिंपल से यहाँ डन पे क्लिक करना है। ये फोटो जो है रिसाइज भी हो चुकी है एंड हमारी फोटो में फेस स्मूथ भी हो चुका है, लाइट की कंडीशन भी फिक्स हो चुकी है। अब बारी है इस फोटो के अंदर डार्क कलर टोन डालने की। तो ये स्टेप तो भाई आप बिल्कुल भूल कर भी मिस मत करना, नहीं तो पूरा वीडियो देखने का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। अब गाइस आपको सिंपल से यहाँ डन पे क्लिक करना है। अब यहाँ से आपको चलना है इस इफेक्ट्स वाले ऑप्शन के अंदर, यानी इफेक्ट्स वाले ऑप्शन के अंदर। यहाँ पे आपको बहुत सारी ऑप्शंस मिल जाएंगी। यहाँ पे देख पा रहे हो simple, effects, B N W यानी black and white, blur, sketch, colours. तो आपको सिंपल से कलर्स वाले आइकॉन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। इस पे आने के बाद यहाँ पे भी आपको बहुत सारे इफेक्ट्स मिल जाएंगे एंड बहुत सारे टूल्स मिल जाएंगे। अब आपको कलर स्प्लैश पे क्लिक करना है। देन ये जो प्लस का आइकॉन आपको दिख रहा है, इसे आपको अपने स्किन के सबसे डार्क वाले एरिया पे लाकर कुछ इस तरीके से रख देना है, ठीक है। जैसे आप रख दोगे आपका बैकग्राउंड जो है ऑटोमेटिक ही डार्क ब्लैक हो जाएगा, ठीक है, आप जैसे देख पा रहे हो। एंड आप एक काम करना है, यहाँ से इसकी मीन ह्यू है ना, मीन ह्यू को आपको पूरा आगे की तरफ बढ़ा देना है एंड मिक्स ह्यू को उतना ही आगे बढ़ाना है जब तक आपके स्किन पे कोई, मतलब लेफ्ट साइड की तरफ करना है जब तक आपके स्किन पे कोई इफेक्ट वगैरह ना आए। देख पा रहे हो कि यहाँ पे हमने इतना माइनस कर दिया एंड देख पा रहे हो अभी स्किन पे कोई इफेक्ट नहीं आया एंड फोटो में भी देखने में भी काफ़ी ज़्यादा मस्त लग रहा है। ये देखो बिफोर एंड ये देख पा रहे हो आफ्टर। फोटो के अंदर ना डार्क कलर टोन ईजिली आ गया। अब आपको सिंपल से यहाँ डन पे क्लिक कर लेना है। डन पे क्लिक कर लेने के बाद देख पा रहे हो फोटो ये देखो बिफोर में ऐसी है एंड आफ्टर में कुछ इस तरीके की लग रही है। लेकिन गाइज अभी हमारी एडिटिंग कंप्लीट नहीं हुई है। इस फोटो में हम थोड़ा स्किन को और स्मूथ करेंगे एंड फोटो के अंदर ना थोड़ा सा बिल्कुल हल्का सा ब्लू स्टोन डालेंगे, ठीक है। अब गाइज आपको चलना है यहाँ से ड्रॉ टूल के अंदर। ड्रॉ टूल के अंदर आने के बाद गाइज यहाँ से हम लेयर पे क्लिक करेंगे, लेयर को मर्ज कर लेंगे। लेयर को मर्ज कर लेने के बाद यहाँ से हम पेंसिल वाले, ओ सॉरी ये इरेजर वाले आइकॉन पे क्लिक करेंगे एंड इरेजर का कोई से भी आप ब्रश लेकर उसकी साइज एंड ओपेसिटी एक एक परसेंट रख दो, ठीक है। देन यहाँ से डन कर लेना है। अब कहीं भी बैकग्राउंड पे ड्रॉ करके इस थ्री डॉट के आइकॉन पे क्लिक करके जस्ट आपको सेव इमेज कर लेना है। अब ये फोटो आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी। देन गाइज इस फोटो को आपको ओपन करना है लाइटरूम ऐप के अंदर। तो इस फोटो को हम लाइटरूम ऐप के अंदर ओपन कर लेते हैं। देन गाइज देख पा रहे हो कि हम गैलरी में आ चुके हैं। देन इस फोटो को हमने अभी लाइटरूम ऐप के अंदर एडिट किया था एंड ये फोटो हमारी लाइटरूम ऐप के अंदर से गैलरी में मैंने ओ सॉरी मतलब picsart ऐप के अंदर एडिट किया था एंड इसको गैलरी में ओपन कर लिया हूँ। अब इसको सिंपल से शेयर पे क्लिक करना है एंड इसको अभी हम ऐड टू एल आर कर देंगे, ठीक है। तो ये हम लाइटरूम ऐप के अंदर ओपन कर लिए इस फोटो को। Then अभी हम लाइटरूम ऐप को ओपन करेंगे ऐसे, ठीक है। अब आपको यहाँ से सिंपल लाइटरूम पे क्लिक करना है। ये लाइटरूम ऐप में अंदर आपकी फ़ोटो ओपन हो जाएगी। अब आपको ऑल फोटोज़ पे क्लिक करना है, अपनी फ़ोटो को सेलेक्ट करना है कुछ इस तरीके से। ये फ़ोटो जो है हमारी यहाँ पे आ चुकी है। अब आपको यहाँ से लाइट वाले ऑप्शन के अंदर चलना है। यहाँ से हम कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा बढ़ा देंगे एंड थोड़ा सा हाईलाइट्स को कम कर लेंगे। कॉन्ट्रास्ट को 10 करेंगे एंड हाईलाइट्स को माइनस आठ कर लेंगे, ठीक है। यहाँ से आपको वाइट्स मिल जाएंगी, वाइट्स को आपको माइनस एट के आसपास कर लेना है। यहाँ ब्लैक्स मिल जाएंगी, ब्लैक्स को भी आपको माइनस सिक्स के आसपास कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ से आपको आना है कलर्स वाले टूल के अंदर। कलर्स वाले टूल के अंदर आने के बाद मिक्स टूल के अंदर चलना है एंड आपको ये ऑरेंज कलर का सेचुरेशन कुछ इस तरीके से कम कर लेना है, ठीक है। ऑरेंज कलर का कम कर लेने के बाद येलो कलर लेना है एंड इसका भी सेचुरेशन कुछ इस तरीके से कम कर लेना है। अब ये रेड कलर है, इसका सेचुरेशन आपको थोड़ा सा बढ़ा लेना है, ठीक है। आप देख पा रहे हो कि लिप्स में थोड़ा सा कलर भी आ गया है एंड इसको सिंपल से यहाँ डन पे क्लिक करना है, ठीक है। डन पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ से इसकी टेम्प जो है, टेम्प को थोड़ा सा माइनस साइड रखना है, लगभग माइनस दो। यहाँ पे देख पा रहे हो मैंने माइनस टू के आसपास कर लिया एंड फोटो भी देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगने लग गई, ठीक है। यहाँ से बस इतना काम आपको करना है। अब आपको चलना है इस इफेक्ट्स वाले ऑप्शन के अंदर। यहाँ से हम टेक्सचर को लगभग प्लस एट के आसपास बढ़ा लेंगे एंड विग्नेट को थोड़ा सा माइनस, लगभग आपको माइनस फोर कर लेना है। एंड अब आपको आना है डिटेल वाले टूल के अंदर। यहाँ शार्पनिंग को कुछ इस तरीके से बढ़ा लेंगे। शार्पनिंग लगभग मैंने 39 रख दिया, आप 40 के आसपास ही रखना, ठीक है। यहाँ से हम कॉन्ट्रास्ट की वैल्यू लगभग 29 के आसपास बढ़ा लेंगे। आप देख पा रहे हो कि जैसे हम नॉइज़ रिडक्शन बढ़ाएं, आप देख पा रहे हो कि फोटो में फेस जो है ऑटोमेटिक स्मूथ हो गया। तो फोटो में फेस को स्मूथ करने के लिए आप इस टूल का भी अच्छे तरीके से यूज कर सकते हो। अब यहाँ से हम कलर नॉइज़ रिडक्शन बढ़ा लेंगे। आप कलर में जितनी भी नॉइज़ होगी वो सारी कैंसिल हो जाएंगी एंड कलर्स भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगने लगेंगे, ठीक है। बस इतना हो जाने के बाद यहाँ से डिटेल्स और स्मूथनेस आपको बढ़ा लेना है। Then इस ऑप्टिक्स वाले बटन पे क्लिक करना है एंड इन दोनों को भी ऑन कर लेना है, ठीक है। अब गाइस आप देख पा रहे हो फोटो, ये देख पा रहे हो बिफोर की फोटो एंड ये देख पा रहे हो आफ्टर की फोटो। इस फोटो के अंदर लाइटरूम ऐप के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आ गया, ये बिफोर एंड ये आफ्टर। जस्ट गाइज अब आपको शेयर वाले आइकॉन पे क्लिक करके सेव टू डिवाइस करना है। ये फोटो आपकी गैलरी में इजीली सेव हो जाएगी। सो I hope guys आज की ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी एंड इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिला तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और हाँ, अगर आपको ये सीखना है कि बैकग्राउंड ब्लर कैसे करते हैं और बुके वगैरह का इफेक्ट कैसे डालते हैं तो इसके ऊपर गाइज हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वो वीडियो देख के भी अच्छे से सीख सकते हो। So I will see in the next video guys, love you all, take care, bye bye.